मेंबर पार्लियामेंट जम्मू पुंछ लोकसभा क्षेत्र से जुगल किशोर और उनके साथ भारतीय जनता पार्टी के यूटी अध्यक्ष रविंद्र रैना, दोनों को लोगों के गुस्से का सामना करना पड़ा। लोग इस बात से नाराज कि स्वास्थ्य सुविधाएं ठीक नहीं हैं, मौत का आंकड़ा कोविड 19 के कारण जम्मू संभाग में बढ़ता जा रहा है और मेंबर पार्लियामेंट जम्मू पुंछ लोकसभा क्षेत्र Jugal Kishore sub district hospital Bishnah में जाते हैं पीपीई किट पहनकर, और सारे का सारा गुस्सा, चाहे वो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता हो, आम जम्मू का नागरिक हो, सारे का सारा गुस्सा जो है वो बीजेपी के नेताओं के ऊपर अलग अलग रूप में फूट रहा है। सोशल मीडिया के ऊपर कमेंट्स हों, ट्विटर के ऊपर कमेंट्स हों, या किसी और माध्यम के ऊपर, या समाज में जो लोग आपस में बात करते हैं, सब जगह एक चर्चा शुरू हो गई है कि क्या वजह है जम्मू संभाग में मौत का आंकड़ा रुकने का नाम नहीं ले रहा। कोविड 19 के कारण बेबस और बेहाल क्यों नजर आ रहा है जम्मू संभाग का स्वास्थ्य विभाग। और उसके अलावा सिर्फ इतना ही नहीं है कि स्वास्थ्य विभाग से लोग नाराज हैं, लोग इस बात से भी नाराज हैं कि उनकी अपने नेताओं से जो उम्मीदें और तवक्काएं तवक्कात हैं, उन पर भी ये नेता खरे नहीं उतर पा रहे। बीजेपी के मेंबर पार्लियामेंट जम्मू पुंछ लोकसभा क्षेत्र से जुगल किशोर चार करोड़ इकतालीस लाख रुपया रिकमेंड कर चुके हैं अलग अलग कामों के लिए जम्मू पुंछ लोकसभा क्षेत्र में। उसके बावजूद लोग गुस्से में हैं, नाराज हैं। पुंछ में और रजौरी में जो स्वास्थ्य सुविधाएं हैं, लोग उनमें कमियां और खामियां जो हैं निकालना शुरू हो गए हैं। लोगों के जहनों से ये बात चली गई है कि जम्मू कश्मीर में एक लोकतांत्रिक सरकार थी, वो लोकतांत्रिक सरकार जो है आज से लगभग चार साल पहले खत्म हो गई और उस लोकतांत्रिक सरकार के खत्म होने के बाद 5 अगस्त 2019 को जम्मू कश्मीर एक राज्य से यूनियन टेरिटरी बन गया और 31 अक्टूबर के बाद से लेफ्टिनेंट गवर्नर का शासन जम्मू कश्मीर में है। इस पूरे हंगामे के बीच में जहां भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को अलग अलग जगह पर घेरा जा रहा है और उनसे सवाल जवाब किए जा रहे हैं, जबकि वो सत्ता में नहीं है, वहीं पर किसी का ध्यान चार उन एडवाइजरों की ओर नहीं जा रहा जो इस समय लेफ्टिनेंट गवर्नर की काउंसिल में हैं, जिनके पास अधिकार हैं, जिनके पास आठ आठ नौ नौ दस दस पोर्टफोलियो हैं और जो कभी कभार ऑक्सीजन, लिक्विड ऑक्सीजन का प्लांट आया है या कोई और चीज आई है, उसको लेते वक्त या उसको हरी झंडी दिखाते वक्त कहीं ना कहीं नजर आते हैं।
स्वास्थ्य विभाग जिन एडवाइजर साहब के पास है, वो तो इस कोविड की सेकेंड वेव में ऐसा लगता है लुप्त हो गए हैं। लेकिन लोग इन चार एडवाइजरों से कोई सवाल नहीं पूछ रहे। लोग इनका नाम तक नहीं ले रहे। लोग भारतीय जनता पार्टी के यूटी अध्यक्ष को पकड़कर पूछ रहे हैं कि ये बताइए, स्वास्थ्य सुविधाएँ चरमरा क्यों गई हैं? ये लोग मेंबर पार्लियामेंट जम्मू पुंछ लोकसभा क्षेत्र जुगल किशोर से सवाल जवाब पूछ रहे हैं। साफ़ तौर पर इसका ये मतलब है कि लोगों की उम्मीदें और तवक्काएँ भी राजनीतिक लोगों से ज़्यादा हैं और सरकारी बाबुओं से कम हैं, एडवाइजरों से कम हैं। जहाँ हमें अलग अलग जिलों का दौरा करते हुए ये एडवाइजर नज़र आने चाहिए थे, वहाँ अलग अलग जिलों का दौरा भारतीय जनता पार्टी के यूटी अध्यक्ष कर रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी के अलग अलग नेता कर रहे हैं जो किसी समय में मंत्री थे, अब मंत्री नहीं है। और यह भी एक सत्य है कि वो बहुत कुछ प्रशासन के लोगों को कह रहे हैं, बता रहे हैं, मीटिंग्स कर रहे हैं, समझाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ग्राउंड पर बदलाव जो है वो बहुत कम नजर आ रहा है। हद तो ये है कि केंद्र से भी जब जम्मू कश्मीर में कोई बात कही जाती है, चाहे वो कोविड पॉजिटिव पेशेंटों के अटेंडेंटों को लेकर हो, कोविड पॉजिटिव पेशेंट्स को लेकर हो, कोविड पॉजिटिव पेशेंट्स की मैनेजमेंट को लेकर हो, उसको गंभीरता के साथ नहीं लिया जाता। अगर गंभीरता के साथ लिया जाता होता तो आज जो खाने की व्यवस्था लेफ्टिनेंट गवर्नर ने कोविड पॉजिटिव पेशेंट्स के लिए करने को कहा था, वो व्यवस्था हो गई होती अभी तक। पीपीई किट्स का ढेर अब इस लग गया होता मेडिकल कॉलेज में, गॉगल्स का ढेर लग गया होता मेडिकल कॉलेज में, एन नाइंटी फाइव मास्क अटेंडेंटों के लिए भरपूर मात्रा में पड़े होते, बाईपैप मशीनें सौ मांगी हैं, डेढ़ सौ आ गई होती, ये सब कुछ हो गया होता। बाईपैप कोई बड़ा खर्चा नहीं है, बहुत बहुत थोड़ा सा खर्चा है वो, ये सब कुछ हो गया होता। लेकिन एक बात साफ है कि प्रशासन में भारतीय जनता पार्टी के नेता अपनी बात रख तो रहे हैं, लेकिन उस बात को गंभीरता के साथ सुना जा रहा है वैसा नजर में नहीं आ रहा। और नतीजा ये निकलता है कि गुस्सा फूटता है भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के ऊपर, जहाँ पर भी वो आम लोगों को मिलते हैं। आम लोग फरियाद करते हैं, आम लोग अपनी बात करते हैं, गुस्से में, नाराजगी में अपनी बात करते हैं करते हैं। ये नई बात नहीं। कांग्रेस सत्ता में थी तो आम लोग कांग्रेस से नाराज थे, नेशनल कॉन्फ्रेंस सत्ता में थी तो आम लोग नेशनल कॉन्फ्रेंस से नाराज थे, पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी सत्ता में थी तो पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के ही मेंबर पार्लियामेंट मुजफ्फर हुसैन बेग उस समय जो मेंबर पार्लियामेंट थे, पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के ही खेमे से मंत्री बने नईम अख्तर के खिलाफ उन्होंने बयान दे दिया था। तो लोग सत्ताधारी दल से नाराज होते हैं, ये स्वाभाविक है। ये इसलिए स्वाभाविक है क्योंकि एक लोकतंत्र में लोग ये मानते हैं कि इसको हमने चुना है, वोट देकर चुना है, इससे हम अपनी बात करेंगे। तो अगर इस समय राजनीतिक लोगों से लोग नाराज हैं और अपनी नाराजगी का इजहार भी उन्हीं के साथ कर रहे हैं, अपनी बात भी उन्हीं को सुना रहे हैं, लेफ्टिनेंट गवर्नर कहीं जाते हैं तो लोग उनसे बात करने की कोशिश करते हैं, उनको अपने बात सुनाने की कोशिश करते हैं। लेकिन लोग जिन चार लोगों को अलग-अलग मंत्रालय बांटे गए हैं, उन चार लोगों के ना तो कहीं पोस्टर लगा रहे हैं, ना उन चार लोगों का नाम ले रहे हैं, ना ही उन चार लोगों से कोई ऐसा लगता है उम्मीद या कोई तवक्का रखते हैं। और उन चार लोगों ने भी ये मान लिया है कि सोच लिया है कि ठीक है, ये जो कुछ इस समय कोविड नाइनटीन के कारण हो रहा है, इसका ठीकरा राजनीतिक लोगों के सर पे फूटना है तो फूटने दीजिए, हमारी बला से हम जरा थोड़ा किनारा होकर बैठ जाते हैं, हालात थोड़े ठीक होंगे, लिक्विड ऑक्सीजन का कोई प्लांट आएगा तो जब वो लग जाएगा तो उसका रिबन काटने हम पहुंच जाएंगे, डीआरडीओ का अस्पताल तैयार होगा, हम बाहर खड़े होकर नजारा देखने के लिए आ जाएं, हम भी आ जाएंगे, हम भी पहुंच जाएंगे। लेकिन इस समय जब जम्मू संभाग में लेफ्टिनेंट गवर्नर के चार एडवाइजरों को या कश्मीर संभाग में लेफ्टिनेंट गवर्नर के चार एडवाइजरों को दौड़ता भागता नजर आना चाहिए था, वो नजर नहीं आ रहे हैं। और ये मैं क्यों, अब हो सकता है कोई ये कहे कि आप उम्र का तकाजा है जी, आप देख रहे हैं कि उनकी उम्र के हिसाब से उन्हें जितना मूवमेंट करना चाहिए उतना वो कर रहे हैं। बात बड़ी कमाल की है। डॉक्टर जो है वो आप कहते हैं सत्तर साल की उम्र में भी आप डॉक्टर को से तवक्का ये रख रहे हैं कि वो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज ज्वाइन करेगा और कोविड पॉजिटिव पेशेंट्स के वार्ड में जाकर राउंड करेगा। आप बासठ साल के डॉक्टर से तवक्का रखते हैं कि वो कोविड पॉजिटिव पेशेंटों के वार्ड में राउंड करेगा, वो हॉस्पिटल का दौरा करेगा, वो हॉस्पिटल में बारह घंटे की जगह सोलह घंटे, हमारी भी तवक्काएं हैं, बैठने चाहिए डॉक्टर इतनी इतनी देर, लेकिन एडवाइजरों से ये सब तवक्काएं रखना बिल्कुल गलत है। एडवाइजर किसी भी फ्रंट पे नजर नहीं आ रहे। अब फ्रंट पे नजर कौन आ रहा? फ्रंट पे नजर यंग ऑफिसर्स नजर आ रहे हैं, जिनको प्रशासन ने, लेफ्टिनेंट गवर्नर ने पिछले दिनों जो एक टीम बनाई है वो नजर आ रही है। डिप्टी कमिश्नर जम्मू अंशुल गर्ग नजर आ रहे हैं, डिवकॉम जम्मू डॉक्टर राघव लंगर नजर आ रहे हैं, डिप्टी कमिश्नर श्रीनगर नजर आ रहे हैं, डिवकॉम श्रीनगर नजर आ रहे हैं। सब दौड़ते भागते दौड़ते भागते नजर आ रहे हैं, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ करते हुए नजर आ रहे हैं, हालात को सामान्य करते हुए नजर आ रहे हैं।
डायरेक्टर इंडस्ट्रीज अन्नू मल्होत्रा नजर आ रही हैं कि वो भी उन्होंने 19 अप्रैल से एक मोर्चा संभाला है। वो मोर्चा है कि ऑक्सीजन सिलेंडर जो है वो किसी ऑक्सीजन की कोई कमी मेडिकल कॉलेज को नहीं हो रही है, होनी चाहिए, वो वो सब काम करता नजर, करती नजर आ रही हैं। तो साफ तौर पे ये दिखता है कि कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक की अगर हम बात करें तो इसमें जो लोग तो बाबू लोग हैं जिनके ऊपर सारा गुस्सा निकल रहा है, सारा गुस्सा बाबू लोगों के ऊपर निकल रहा है, सारा गुस्सा राजनीतिक लोगों के ऊपर निकल रहा है, पत्रकार बाबू लोगों को इन सब चीजों के लिए जिम्मेदार ठहरा रहे हैं, आम लोग नेताओं के पीछे पड़े हुए हैं कि जनाब हमने तो आपको वोट दिया, आप गायब हो गए, आप सीन में नजर नहीं आ रहे, और नेता भी अपनी नेतागिरी चमकाने के लिए फौरन पीपी किट पहनकर जो है दौड़ जाते हैं, कहते हैं जी सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में मैं अंदर जाके खुद जो है निरीक्षण करूंगा, लोगों से मिलूंगा। बात बनेगी नहीं। आपका काम जो है अकाउंटेबल बनाना है एडमिनिस्ट्रेशन को, आपका काम है मेडिकल कॉलेज को अकाउंटेबल बनाना, उनसे हिसाब किताब लेना कि आप क्या कर रहे हैं। आपका काम तो ये कि आप रात को 12 बजे निरीक्षण करने जाते देखते गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज की स्थिति क्या है, ये आपका काम है। सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलों का निरीक्षण करके कुछ नहीं होना। सारा एपिसेंटर जो है वो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज जम्मू, रजौरी और डोडा है, इनका निरीक्षण करने की जरूरत है। और उसके बाद जहां तक आम लोगों का ताल्लुक है, लोकतांत्रिक सरकार जब तक जम्मू कश्मीर में नहीं बनती या लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा के साथ 4 राजनीतिक लोगों को या 8 राजनीतिक लोगों को एडवाइजर बनाकर उनके साथ खड़ा नहीं किया जाता, तब तक इन नेताओं से एक्सपेक्ट करना कि ये कोई बहुत बड़ा कमाल कर पाएंगे, ये मुझे लगता है जरा ज्यादती है। ये जैसे मैंने आपको कहा कि अगर इनकी चलती या इनकी कोई सुन रहा होता तो अभी तक कोविड नाइन्टीन की शक्ल सूरत जम्मू कश्मीर में कुछ हद, हद तक तो बदल गई होती। हाँ, इस हद तक हो सकता है कि राजनीतिक लोगों की बात इतनी सुनी जाती हो कि एस्कॉम्स में बेड की ज़रूरत है तो किसी ने फ़ोन कर दिया तो बेड मिल गया, लेकिन जो बड़े बदलाव आने चाहिए, जो मेडिकल कॉलेज के अंदर बदलाव आने चाहिए, जो एसोसिएटेड हॉस्पिटल्स में बदलाव आने चाहिए, जो प्रशासन के अंदर बदलाव आने चाहिए, जो इस सिस्टम के अंदर बदलाव आने चाहिए, जिस सिस्टम के बदलाव में राजनीतिक आदमी का इनपुट बड़ा जरूरी है। क्यों इनपुट बड़ा जरूरी है? ग्रास रूट से यही कनेक्टेड होता है। ग्रास रूट से एडवाइजर कनेक्टेड नहीं है, ग्रास रूट से कोई अफसर कनेक्टेड नहीं है। अफसर के पास प्लानिंग का काम है, अफसर के पास अपने दफ्तर में बैठकर बहुत कुछ करने के लिए है, उसको दिन में बहुत सारी वीडियो कॉन्फ्रेंसेस अटेंड करनी है, उसको पूरे दिन में बहुत सारा डाटा, बहुत सारी इंफॉर्मेशन जो है लोगों तक पहुंचानी है, सरकार तक पहुंचानी है। ग्राउंड से इनपुट लाने का काम लोग, राजनीतिक लोग करते हैं, क्योंकि ये जमीन के साथ जुड़े हुए होते हैं। इन्हें बेड की दिक्कत, इन्हें हॉस्पिटल में क्या परेशानी आ, आती है, क्योंकि इन लोगों ने ये सब कुछ अपने जीवन काल में कहीं ना कहीं किसी न किसी वक्त जो है ये सब कुछ सहा होता है, बर्दाश्त किया होता है। जो नेता लोग तो इन तमाम चीज़ों को याद रखते हैं, वो लोगों के दुख दर्द में और तकलीफ में ड्रामेबाजी, नौटंकी करने की बजाय लोगों के दुख दर्द और तकलीफ में शामिल होते हैं, दौड़ते हैं, भागते हैं और कोशिश करते हैं कि लोगों के दुख दर्द को कम किया जाए। जहां हमको जम्मू कश्मीर में इस समय सारे राजनीतिक दलों का एक साथ आकर इस मुसीबत की घड़ी में जम्मू कश्मीर के लोगों को बाहर निकालता हुआ नजर आना चाहिए था, वहां जो सत्ताधारी दल है नई दिल्ली में, यहां पर जिसको माना जाता है कि वो सत्ताधारी दल है, वो तो दौड़ भाग कर रहे हैं कि भाई लोग तो हमसे उम्मीद, उम्मीद लगाए बैठे हैं, और जो सत्ता में नहीं है वो घरों में चुपचाप करके बैठे हैं कि भाई पहली बार इस पेंडेमिक के बीच में सरकार फंसती हुई नजर आ रही है, बहुत बुरी तरीके से फंस गई है। समय है, खामोशी के साथ रहिए। लेकिन अंत में सिर्फ इतना कहूंगा, अमेरिका में जब कोविड 19 की बारी आई, ट्रंप एक समय में अकेला पड़ गए थे, अकेले पड़ गए थे। रिपब्लिकन और डेमोक्रेट मास्क को लेकर बहुत सीरियस हो गए थे कि जी मास्क पहनना बहुत जरूरी है। ट्रंप कह रहे हैं हम उसकी नहीं मानेंगे, लेकिन हम मास्क पहनेंगे। यूरोप में आपको मिलेगा लेफ्ट और राइट एक साथ हो गया कि पहले पेंडेमिक से लड़ लेंगे, जब पेंडेमिक से बाहर आएंगे उसके बाद जाकर हम अपनी राजनीतिक लड़ाइयां लड़ते रहेंगे। जम्मू कश्मीर में क्या हमको इस तरह का कुछ देखने को मिलेगा? क्या जम्मू कश्मीर में लोग एडवाइजरों को ढूंढेंगे? क्या जम्मू कश्मीर में हमें एडवाइजर भी पीपीई किट में नजर आएंगे? क्योंकि जाहिर सी बात है मंत्रालय तो उनके पास है, अगर होगा तो आप तक जरूर पहुंचाएंगे।